हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है question number 12 miscellaneous exercise. Same question है जो हमने लास्ट एक्सरसाइज में किया था, dy by dx निकाला, लेकिन दोनों के लिए फंक्शन डिफरेंट है। जैसे कि y इक्वल्स टू आपको 12 1 माइनस cos t given है, तो मैं यहाँ जो इसका डिफरेंशिएट करूंगा विथ रेस्पेक्ट टू t करूंगा। तो सर ये dy by dt 12 constant है उसको छोड़ो, 1 का 0 होता है सर, और cos t का क्या होता है आपके पास माइनस साइन t, तो ये प्लस साइन t हो जाएगा और t का 1 होता है। तो dy by dx आपके पास क्या आ चुका है फाइनली 12 साइन t आ चुका है। छोड़ो इसको, इधर आ जाओ। अगला क्या गिवन है, x equals to tan t minus sine t, वही differentiate with respect to t। Sir ये dx upon dt tan t का 1 sin t का cos t। अब आपको पता होगा सर क्या पता है, cos t का फॉर्मूला है 1 माइनस cos t का फॉर्मूला क्या होता है आपके पास, वो वाला cos 2t equals to, sorry theta में ले लेता हूँ, cos 2 थीटा का फॉर्मूला कौन सा होता है, 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर वाला, समझ में आया? तो 2 sine square t by two. अब मैं आपको एक ही फॉर्मूला डिस्कस नहीं करूंगा यहाँ पे, मैं डायरेक्टली अप्लाई कर रहा हूँ उनको। अब क्या करना सर, ये इक्वेशन 1 है, ये इक्वेशन 2 है, तो आप डिवाइड कर दो, divide equation 1 by 2। Sir ये dy by dt upon dx by dt करो solve, 12 sine t upon tan 2 sine square t by 2, 2 से कट हो सकता है ये बिल्कुल, 2 6 जा 2 5 जा। अब ऊपर एक फॉर्मूला लग जाएगा साइन टी का formula 2 sine t by 2 cos t by 2 upon, अब लगा रहा हूं मैं फॉर्मूला ना, और ये 6 by 5 as it is है बाहर, ये 2 sine square t by 2, 2 से 2 कैंसिल आउट हो गया, साइन से एक साइन कैंसिल आउट हो गया, 6 बाय 5 कॉस साइन कितना हो जाएगा कॉट टी बाय 2, ये से ये कैंसिल आउट, तो finally d y by d x क्या बन गया तुम्हारा 6 by 5 cot t by 2। बताओ समझ में आया क्या? बिल्कुल आ गया सर। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 12 कंप्लीटेड।